हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आपसम मैं आपका अपनामित्र एडवोकेट SS मिस्तरा लेगल दर्फन चैनल में स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज मैं बात करने बाला हूँ कि लेगल नोटिस क्या होता है और लेगल नोटिस भीजना क्यों जरूरी होता है इन दोनों टॉपिक को किलियर करूँगा तो इसे जानने के लिए वीडियो को लास तक देखे और वीडियो देखने के बाद अच्छा लगे तो हरवार की तरह इस बार भी आप लोगों से रिक्वेश्ट है कि चैनल को जैदा जैदा सब्सक्राइब लाइक और शेर किजिएगा तो आईए फ्रेंड्स जानते हैं फ्रेंड्स सबसे पहले जानते हैं कि लिगल नोटिस होता है क्या या जिस बैक्ति को आप कानूनी रूप से कुछ सुचित करना चाहते हैं तो उसको आप वह नोटिस के द्वारा वह उसना पत्र के द्वारा आप उसे भेजते हैं लिगल नोटिस आप किसी एड़ोकेट के मदद से भेजवा सकते हैं लिगल नोटिस में उन सभी चीजों को लिखा जाता है उन सभी बातों को लिखा जाता है जिस बात के लिए उस बैक्ति से आपको डिस्पुट रहता है उस नोटिस के द्वारा आप बैक्ति को यह सुचित करते हैं कि इस नोटिस को देखने के बाद पढ़ने के बाद यदि आपने मेरे साथ सेटलमेंट करने की कोशिस नहीं की जो आपका जगरा है बुद्दा है उस पे तो आपके खिलाप मैं कानूनी कारवाई करूँगा बकाइदा लिगल नोटिस में आप कुछ टैम का भी लिख देते हैं कि 15 दिन या 30 दिन के अंदर आप यदि मुझसे इस पे कानूनी करेंगे आप इसका सेटलमेंट नहीं करेंगे जिस बुद्दे के लिए आपका उसकी जगरा रहता है उसके तो आपके किलाप कानूनी रूप से मैं कारवाई करूंगा, आपके खिलाब मैं सूट सिविल कोर्ड में फाइल करूंगा. या फिर कोई क्रिमिनल मेटर रहता है, तो भी आप कह सकते हैं, कि आपके खिलाब मैं कानूनी कारवाई करूंगा. तो मोटे तोरबे कहना यह हुआ कि legal notice एक कानूनी सूचना पत्र होता है जिसके द्वारा आप भी बक्षी पार्टी को सूचित करते हैं कि आपका जो मेरे साथ dispute है उस dispute पे within period जो legal notice में लिखा गया है उस period के अंदर आप settlement करने की कोशिस करें मुझसे मिलें मुझे इस legal notice का reply द यही आप legal notice में लिखके उसको देते हैं सारे मेंटर को describe कर देते हैं कि मेंटर यह था जो भी आपका उसके साथ dispute अब नेक्ट की legal notice बेजना क्यों जरूरी होता है और आप उसे as a evidence के रूप में court में paste भी कर सकते हैं उसे exhibit भी करते हैं तो legal notice एक पहला stage होता है किसे भी civil suit फाइल करने का criminal case में जो 138 का मेंटर है चेक बॉंस का मेंटर है चेक बॉंस का मेंटर है उसमें भी legal notice भीजना mandatory होता है legal notice के द्वारा आप बैक्ति को aware कर देते हैं उसको जागरूप कर देते हैं कि आपके साथ मेरा ये मुद्दा है और इस मुद्दे पे यदि आप बैठके इतनी within period जो legal notice में लिखा गया है उसमें नहीं बैठके बात करते हैं तो आप में में कानूनी रूप से कारवाही करू यहां आप उसको सुचित कर देते हैं legal notice को section 80 of CPC यानि धारा असी के अंतरगत civil court of procedure जो है उसके धारा असी के अंतरगत इसको डिफाइन किया गया है तो legal notice एक प्रकार से समझ लीजिए कि एक primary पत्र होता है जिसके अंतरगत सामने वाले पार्टी को सूचना भेगा जाता है तो इस तरीके से legal notice भेजना mandatory होता है आज पर example के लिए उधारन के तौर पर यदि मैं बताओं तो माल लीजिए कोई recovery suit है सिविल की बात करता हूं सिविल में यदि आप recovery suit फाइल करते हैं किसी से आपको पैसे लेना है तो उसके लिए आप पहले उसको legal notice भेजते हैं अइसा उसको mandatory नहीं है लेकिन आप legal notice उसको भेजते हैं legal notice भेजने के बाद आप जो legal notice में पिरियड दिया रहता है उस पिरियड में यदि आपसे settlement नहीं करता है तो आप उसको मुगदमा भी डाल सकते हैं और मुगदमा डाला ही जाता है ऐसे ही check bonds के में देखिए जिस दिन check bonds हुआ आपको bank से memo मिल गया उससे आप within 30 days के अंतरगत उसको legal notice भेज के अभेर कर दीजे और 45 days जैसे ही cross होता है तो आप उसको Petition 138 का किसे भी criminal court में जो MM के court हते हैं दिली में metropolitan magistrate का court और अन्य district में CGM का court होता है Chief metropolitan magistrate में उस court में आप उसका petition file करते हैं Check bonds का case criminal case होता है और ordinary recovery suit जो होता है वो civil का case होता है तो दोनों ही स्थिति में आप कानूनी रूप से उसको एक कानूनी पत्र जिसे legal notice के नाम से जाना जाता है वो भेजते हैं तो इस प्रकार से आप लोग मोटे तौर पर ये जानिए कि legal notice वो notice होता है जिस notice के द्वारा आप दिपक्सी पाटी को सारे मेटर के बारे में सुचित करते हैं उसमें period लिखते हैं उस period के अंदर गात उसने आप बोल देते हैं कि एतले दिन में आप मेटर को सुलह करें अन्य था आपके कानूनी रूप से कारवाही हम करेंगे और आप उसके बाद कानूनी रूप से कारव पर पेस्ट कर सकते हैं कि मैंने उनको पहले ही अवेर कर दिया था ये चीज बता सकते हैं तो legal notice mandatory होता है किसी भी case के लिए तो legal notice भेजना नहीं भूले legal notice से पहले party को सुची कर दे हो सकता है legal notice भेजने के बाद ही आपका matter सुलज्च है तो इस तरीके से I hope कि आप लोगों को पता चल गया होगा कि legal notice किया होता है और legal notice भेजना क्यों जरूरी होता है फिर भी कोई confusion हो तो आप मुझे comment करके पूछिए मैं उसका जवाब देने का कोसिस करूगा आज तक के लिए इतना ही फिर में लेंगे next video में तब तक के लिए धन्यवाद